गरम पानी पीना किन के लिए है फाइदे मंद और किन के लिए है नुकसान दाइक Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel, मैं हूँ Divya Sharma सब लोग यही समझते हैं कि सब लोगों के लिए गुन-गुना पानी पीना या गरम पानी पीना बहुत फाइदे मंद हैं वो दिन में कितने मरजी किलास पानी पीने गरम सब के लिए फाइदे मंद होगा बॉडी सही रहेगी, बॉडी हल्थी रहेगी लेकिन सब लोगों की सब परसंस की बॉडी एक जैसी नहीं होती, डिफरेंट डिफरेंट होती है उनका temperature, उनका observing power जो होती है, वो सब की अलग लग होती है इसलिए कुछ चीजों को जान लेना बहुत जरूरी है, जो बहुत जादा गरम पानी पीते है बहुत जादा गुन-गुना पानी पीते है तो वो कुछ चीजों को जरूर जान लें कि किन के लिए ये नुकसान दायक भी हो सकती है तो सबसे first मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगी एक होता है गरम पानी, एक होता है गुन-गुना पानी, यानि कि हलका गरम पानी एक चीज का हमेशा ध्यान रखें कि हमेशा हलका गरम यानि गुन-गुना पानी ही पीएं कभी भी उबलता हुआ गरम पानी ना तो सुबह पीएं ना ही पूरे दिन में कभी पीएं जिनकी कफ परवर्ती है यानि कि जिनको खांसी बहुत जल्दी हो जाती है उनके लिए गुनगुना पानी पीना फाइदे मन्द है जिनकी बोडी में कॉलेस्टरॉल बढ़ता है यानि कि बुरा कॉलेस्टरॉल बढ़ता है उनके लिए भी गुनगुना पानी पीना फाइदे पीते हैं तो उनको सर्दी जुखाम बहुत जल्दी चला जाएगा इसके इलावा जो लोग वेट लोस करना चाहते हैं उनके लिए भी गुनगुना पानी पीना बहुत बढ़िया है बाडी को डिटॉक्स करने के लिए मतलब कि बाडी से टॉक्सिंस को दूर करने के लिए भी गुनगुना पानी पीना बहुत जलूरी है लेकिन इसके side effects भी होते हैं कुछ लोगों को इसे नहीं पीना तो वो हैं जिनको भी kidney problem है यानि कि जो भी kidney के patient हैं उन्होंने गुनगुना पानी नहीं पीना क्योंकि गुनगुना पानी जादा पीने से उनकी kidney और damage हो सकती है इसके इलावा नीन में ये disturb करता है जो लोग रात को mostly गरम पानी पीकर सोते हैं कि सुबह वो अच्छे से fresh हो सकेंगे कबज की problem है जिनको उनको नीन डिस्टर्ब भी हो सकती है या फिर जिनको नीन डिस्टर्ब रहती है उन्होंने भी गुनगुना पानी बहुत कम पीना है और रात को पीकर बिलकुल नहीं सोना इसके इलावा जिनके मुँ में छाले बहुत जल्दी हो जाते हैं उन लोगों के लिए भी गुनगुना पानी पीना हानी का रख है जिनका बीपी हाई रहता है उनको गुनगुना पानी नहीं पीना चाहिए वो जादा से जादा एक गिलाज सुबह पी सकते हैं लेकिन पूरे दिन में बार बार गुनगुना पानी नहीं पीए वो नॉर्मल वाटर ही लें इसके इलावा जो भी लीवर पेशेंट हैं यानि कि जिनका लीवर प्रॉपर वर्क नहीं करता उनको भी गुनगुना पानी नहीं पीना चाहिए या फिर बहुत कम कुईंटिटी में पीना चाहिए बहुत कम कोंटिटी को अगर बताएं तो सुबह सुबह सिर्फ एक गिलास पानी पूरे दिन में गुनगुना पानी नहीं पीना ये थी information बहुत ही खास जो सब लोग morning में यूज करते हैं उस बारे में ये information अगर आपको अच्छी लगी तो like जरूर करिएगा और अपने friends के साथ जरूर शेयर करिएगा अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और bell icon को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली videos के information उसके updates पे आपको मिलते रहें मिलते हैं next video में तब तक के लिए goodbye